हेलो फ्रेंड्स, मैं कुंदन शर्मा आप लोगों का फिर से welcome करता हूं अपने चैनल YMW Solution में। फ्रेंड्स, मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आप ज्वेलरी के बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो आपके लिए कौन सा फ्रेंचाइज बेस्ट रहेगा जिसका आप Outlet open करके बहुत ही अच्छा मुनाफा आप कमा सकते हैं। फ्रेंड्स, आपने Tanishq Jewellery का नाम तो सुना ही होगा। तनिष्क जो कंपनी है बहुत ही फेमस और फैमिलियर ब्रांड है इंडिया में, और ये जो कंपनी है ये सब्सिडरी पार्ट है टाइटन कंपनी के। फ्रेंड्स, आप लोगों को पता ही होगा टाइटन जो कंपनी है उसके जो प्रमोटर है वो टाटा ग्रुप और टिडको है। टिडको यानी Tamil Nadu industrial development corporation limited. Friends, आप लोगों के मन में बहुत सारे क्वेश्चन होंगे कि ज्वेलरी के बिजनेस में क्यों इन्वेस्ट किया जाए। अभी का जो समय चल रहा है, आप गोल्ड के बिजनेस में आप इन्वेस्ट करेंगे तो जो आपका इन्वेस्टमेंट होगा बहुत ही स्मार्ट इन्वेस्टमेंट होगा। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ज्वेलरी जो होता है वो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट और एसेंशियल रिक्वायरमेंट होते हैं वुमेन्स की लाइफ में। आप कहीं पर भी चले जाइए, कोई भी मैरिज सेरेमनी, पार्टीज, फेस्टिवल या कोई भी ओकेशन पर चले जाइए, आप वहां पर देखेंगे ज्वेलरी जो है एक इंटीग्रल पार्ट होता है ह्यूमन सिविलाइजेशन के अंदर में। कहीं ना कहीं ज्वेलरी जो है चार्म ऐड करता है वुमेन्स के ब्यूटी पे। ये सारी जो चीज है ये प्रूव करती है कि वुमेन्स जो है ज्यादा गोल्ड ऑर्नामेंट की तरफ में बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करते हैं। आप लोगों को पता ही होगा कि जब गोल्ड का प्राइस थर्टी थाउजेंड पर टेन ग्राम था तब भी जो गोल्ड का डिमांड था बहुत ही ज्यादा था। जब गोल्ड का प्राइस जो है फिफ्टी थाउजेंड पर टेन ग्राम हो गया, अभी भी जो गोल्ड का डिमांड है वो उसी तरह से है। तो फ्रेंड्स, ये कहीं ना कहीं प्रूव करते हैं कि यार गोल्ड का जो है डिमांड कभी भी कम नहीं होने वाला है। तो आपका जो इन्वेस्टमेंट है गोल्ड में वो कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छा और बहुत ही स्मार्ट इन्वेस्टमेंट होने वाला है और आपको जो मुनाफा है बहुत ही अच्छा होने वाला है, जिससे कि आप हाई रिटर्न जो है अर्न कर सकते हैं। आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो आपका वन ईयर्स के अंदर में आपका कवर हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपके पास में बहुत ही अच्छा इन्वेस्टमेंट अमाउंट है तो आप भी तनिष्क का जो है फ्रेंचाइज लेके आप उसका Outlet open कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप तनिष्क का फ्रेंचाइज लेके उसका Outlet open करना चाहते हैं तो हम लोग देखेंगे कि उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा। Then उसके बाद हम लोग देखेंगे कि उसके लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट और लाइसेंस की रिक्वायरमेंट रहेगी। Then उसके बाद हम लोग देखेंगे कि आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। Then उसके बाद आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है। अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तनिष्क के फ्रेंचाइज के लिए तो आप उसका ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे कर सकते हैं, ये सारे चीज जो है हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को बिना स्किप के शुरू से अंत तक देखें ताकि आपको इस वीडियो की पूरी जानकारी मिल पाए कि आप तनिष्क का फ्रेंचाइज लेके कैसे आप उसका Outlet open कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि बहुत लोग क्या होता है कि जैसे मैं वीडियो अपलोड करता हूं उसको बहुत लोग स्किप करके देख लेते हैं, जिसके कारण जो भी वीडियो में इंफॉर्मेशन मैं देता हूं उसका जो इन्फॉर्मेशन है सही तरीके से उन लोग ले नहीं पाते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि यार आप कोई बिजनेस स्टार्ट करने जा रहे हो तो आपको जो है उस बिजनेस का पूरा इन्फॉर्मेशन होना जरूरी है। अगर आप कोई भी अधूरा ज्ञान लेकर बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो आपको सिर्फ घाटा ही घाटा होने वाला है। फ्रेंड्स, मेरा आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आपके लिए मैं जो वीडियो लेके आता हूं आप उस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको उस वीडियो की पूरी जानकारी मिल पाए। और फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक एंड शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, अगर आप तनिष्क का फ्रेंचाइज लेके उसका Outlet open करना चाहते हैं तो उसके लिए आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा वो हम लोग देखेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, पहले जो मेंशन किया है कि जो भी एप्लीकेंट तनिष्क के फ्रेंचाइज के लिए अप्लाई करना चाहता है वो रेसिडेंट और टैक्स पेयर ऑफ इंडियन होना चाहिए और उस एप्लीकेंट का जो मिनिमम एज है वो 28 इयर्स कंप्लीट होना चाहिए।
देन उसके बाद मेंशन किया हुआ है कि the applicant should have pass the degree, यानी कि जो भी एप्लीकेंट अप्लाई करना चाहते हैं उसके पास जो मिनिमम क्वालिफिकेशन वो डिग्री होना चाहिए। अब मोस्टली जो तनिष्क जो है प्रीफर करता है एमबीए डिग्री होल्डर को। अगर आपके पास में एमबीए का डिग्री है तो डेफिनेटली जो है तनिष्क का जो एप्लीकेशन है उस पर बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, आपको फ्रेंचाइज जो है बहुत जल्दी मिल जाएगा। फिर उसके बाद देख रहे हैं मेंशन किया हुआ है कि आपके पास में लिक्विड मनी जो है डेढ़ करोड़ से लेकर पाँच करोड़ तक के बीच में होना चाहिए। और वो जो मनी है वो इन द फॉर्म ऑफ आपके पास में अगर किसी कंपनी का शेयर खरीदा हुआ है या कोई बॉन्ड खरीदा हुआ है या गोल्ड है तो उस फॉर्म में भी आपका लिक्विड मनी जो है काउंट होगा। देन उसके बाद मेंशन किया हुआ कि आपके पास में कमर्शियल स्पेस होना चाहिए, मैक्सिमम जो है पैंतालीस सौ स्क्वायर फीट का होना चाहिए। अगर एवरेज एरिया देखा जाए तो एवरेज स्पेस में आपके पास में हज़ार स्क्वायर फीट से लेकर पंद्रह सौ स्क्वायर फीट के बीच में होना चाहिए। देन उसके बाद देख रहे हैं मेंशन किया हुआ है कि जो भी एप्लीकेंट तनिष्क के फ्रेंचाइज के लिए अप्लाई करना चाहता है वो ऑलरेडी वो पहले से ही किसी रिटेल बिजनेस में होना चाहिए। अगर आप पहले से ही किसी रिटेल बिजनेस में हैं तब तनिष्क जो है आपका फ्रेंचाइज का जो एप्लीकेशन है वो जल्दी अप्रूवल कर देता है। देन उसके बाद देखेंगे कि अगर आप तनिष्क का फ्रेंचाइज लेने जाते हैं तो उसके लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहेगी। तो मैं आपको बता दूं कि जो पहला जो डॉक्यूमेंट है आपका जो भी कंपनी होगा, अगर आपका सोल प्रोप्राइटरशिप होगा या एलएलपी फॉर्म होगा या प्राइवेट लिमिटेड फॉर्म होगा तो उसका बिजनेस रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा। और आपका जो भी कमर्शियल स्पेस है तो अगर आपने उसको परचेस किया है तो आपको सेल डीड देना पड़ेगा। अगर आपने उसको रेंट पे लिया है या लीज पे दिया है तो आपको लीज एग्रीमेंट या आपको रेंट एग्रीमेंट आपको सबमिट करना पड़ेगा। देन उसके बाद देख रहे हैं तीसरा में जो मेंशन किया हुआ है कि आपको बैंक से जो है सॉल्वेंसी सर्टिफिकेट आपको एक इशू करना पड़ेगा। और जो नेक्स्ट है वो है आपको लास्ट सिक्स मंथ का आपको बैंक का स्टेटमेंट सबमिट करना पड़ेगा। देन उसके बाद देख रहे हैं मेंशन किया हुआ है कि आपको एक ट्रेड लाइसेंस भी चाहिए आपके रिस्पेक्टिव म्यूनसिपलिटी एरिया से। देन उसके बाद आपको शॉप या आपके एस्टेब्लिशमेंट का एक रजिस्ट्रेशन आपको सर्टिफिकेट चाहिए आपके लोकल अथॉरिटी से। ये जो सर्टिफिकेट है आपको चेंबर ऑफ कॉमर्स से भी मिल जाएगा। और उसके बाद जो है आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन रखना जरूरी है। देन आपके बिजनेस का ईपीएफ रजिस्ट्रेशन और ईएसआई रजिस्ट्रेशन, ये दोनों जो है आपको मैंडेटरी है। अगर आपके पास में ये सारे डॉक्यूमेंट और लाइसेंस आपके पास में है तो आप तनिष्क के फ्रेंचाइज के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। देन उसके बाद देखेंगे कि अगर आप तनिष्क का फ्रेंचाइज लेने जा रहे हैं तो आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, मतलब आपको फ्रेंचाइज कॉस्ट कितना आएगा। मैं आपको बता दूं कि अगर आप तनिष्क का फ्रेंचाइज लेकर उसका आउटलेट ओपन करने जा रहे हैं तो इन्वेस्टमेंट जो अमाउंट है वो वेरी करेगा प्लेस टू प्लेस, मतलब कि वो डिपेंड करता है आपको प्लेस टू प्लेस कि आपका स्टोर है कौन सा लोकेशन पे ओपन कर रहे हैं। अगर आप नॉन प्राइम लोकेशन पे ओपन करते हैं डेफिनेटली है कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो कम आएगा। अगर आप बहुत ही प्राइम लोकेशन पे बहुत ही बड़ा आप कमर्शियल स्पेस लेके अगर ओपन करते हैं जो आपका इन्वेस्टमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा आएगा। जैसा कि देख रहे हैं मैंने यहाँ पे लिखा है कि जो एक्सपेंसेस है तनिष्क स्टोर का, अगर आप शुरुआती में अगर स्टार्ट करते हैं कोई छोटे टाउन में तो अगर आपके पास में पाँच करोड़ का भी इन्वेस्टमेंट है तो आप उससे स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप कोई बड़े टाउन में अगर तनिष्क का फ्रेंचाइज लेके आप उसका आउटलेट ओपन करना चाहते हैं तो आपको जो इन्वेस्टमेंट है वो पंद्रह से बीस करोड़ के आसपास लगेगा।
फिर आप देख रहे हैं मैंने एक मेंशन किया है कि अगर आपका तनिष्क का जो Outlet है अगर कोई भी प्राइम लोकेशन या मेट्रो सिटी में रहा तो आपका जो इन्वेस्टमेंट कॉस्ट है वो 40 करोड़ से लेकर 50 करोड़ के आसपास में आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि अगर आप तनिष्क का फ्रेंचाइज के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको इनिशियली जो है कितने साल के लिए आपको फ्रेंचाइजी का आपको टेन्योर मिलता है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि आपको शुरुआती में मतलब कि आपको इनिशियली जो है आपको 9 साल के लिए Tanishq Franchise का आपको एग्रीमेंट देगा। Then उसके बाद जो है आपको रिन्यूअल करवाना पड़ेगा। फर्दर जो रिन्यूअल होगा वो आप पे डिपेंड करता है कि वो आप टेन ईयर्स के लिए करवाना चाहते हैं या ट्वेंटी ईयर्स के लिए करवाना चाहते हैं। Then उसके बाद देखेंगे कि अगर आप तनिष्क का फ्रेंचाइज लेके उसका Outlet open करते हैं तो आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि अगर ब्रांडेड ज्वेलरी में किसी का नाम पहले जो आता है वो तनिष्क का नाम आता है, तो इसलिए जो तनिष्क का जो ज्वेलरी का बिजनेस है वो हाईली प्रॉफिटेबल बिजनेस है। मैं आपको बता दूं कि वो जो मोस्टली जो डिपेंड करता है कि आपके Outlet में नंबर ऑफ कस्टमर कितने विजिट कर रहे हैं पर डे। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जब कभी भी आप तनिष्क का फ्रेंचाइज लेके उसका Outlet open करेंगे तो आपको जो है प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा। मतलब कि जो भी सोने का मतलब कि जो भी ज्वेलरी का बिजनेस है वो कभी घाटे में नहीं जाता, वो मोस्टली जो है हाईली प्रॉफिटेबल ही रहता है। तो इसलिए आप लोग अपने मन में कोई संकोच ना रखें। अगर आपके पास में इन्वेस्टमेंट अमाउंट डेढ़ करोड़ से लेकर पाँच करोड़ तक है तो आप तनिष्क का फ्रेंचाइज लेके उसका Outlet open कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि आपके पास में बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि रिसेंटली जो है तनिष्क कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है कि वो अपना जो new 150 franchise Outlet open करने जा रही है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाएं। अगर आपके पास में इन्वेस्टमेंट अमाउंट डेढ़ करोड़ से लेकर पाँच करोड़ तक है तो आप भी तनिष्क के फ्रेंचाइज के लिए अप्लाई करें और आप इसका Outlet open करके आप भी हाईली प्रॉफिट कमाएं। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि अगर आपको तनिष्क का फ्रेंचाइज के लिए अप्लाई करना है ऑनलाइन तो आप कैसे कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि अगर आपको तनिष्क फ्रेंचाइज के लिए अप्लाई करना है ऑनलाइन तो मैं आपको यहाँ पे नंबर भी मेंशन कर दिया हूँ, आप डायरेक्टली इस नंबर पे कॉल करके आप बात भी कर सकते हैं। Then उसके बाद देख रहे हैं कि मैंने यहाँ ईमेल भी मेंशन कर दिया, आप ईमेल के थ्रू अपना रिक्वेस्ट जो है सेंड कर सकते हैं डायरेक्टली कंपनी में। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पे एक लिंक प्रोवाइड किया है, आपको इस लिंक पे क्लिक करना है और आप ये लिंक जो है आप डायरेक्टली जो है अपने ब्राउजर से भी open कर लेंगे। आप जब open करेंगे ये लिंक को तो आपके पास में कुछ इस प्रकार से पेज open होके आ जाएगा। आप देख रहे हैं मेरे पास में इस प्रकार से पेज open होके आ गया, जहां पे लिखा हुआ है फ्रेंचाइज एप्लीकेशन फॉर्म। तो आपको इसको स्क्रॉल डाउन करना है। अगर आप कुछ कंपनी के बारे में रीड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से रीड कर लेंगे। उसके बाद देख रहे हैं यहाँ मेंशन किया हुआ कि estimated investment actuals will vary depending on size of the store and the location. Friends, मैंने आपको बताया था कि तनिष्क का जो फ्रेंचाइज का जो इन्वेस्टमेंट है वो वेरी करेगा लोकेशन टू लोकेशन। तो आप देख रहे हैं वही चीज़ सेम यहाँ मेंशन किया हुआ है। और उसके बाद देख रहे हैं यहाँ मेंशन किया हुआ कि existing Titan company limited business associates, अगर है तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देख रहे हैं मेंशन किया हुआ कि इंटरेस्टेड बिजनेस डिवीजन, आपको कौन सा बिजनेस का यहाँ पर फ्रेंचाइज लेना है। यहाँ देख रहे हैं यहाँ पर फाइव टाइप्स ऑफ बिजनेस है टाटा कंपनी के, तो आप, तो आपको किस बिजनेस का यहाँ फ्रेंचाइज लेना तो आप यहाँ टिक आउट कर लेंगे। मेरे को तनिष्क का लेना तो इसलिए मैं तनिष्क पे क्लिक करूँगा। जैसे ही क्लिक करेंगे आप देख रहे हैं यहाँ पे एक इन्वेस्टमेंट अमाउंट आता है। तो आप देख रहे हैं कि तनिष्क का जो बुटीक को स्टार्ट करने में 150 लैक्स आएगा, यानी कि आपको 15 करोड़ के आसपास आएगा। मैंने फ्रेंड्स आपको इन्वेस्टमेंट बताया था कि, कि अगर आप टाउन में open करते हैं तो आपको जो है 20 करोड़ के आसपास का आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। सेम जो है आपको यहाँ मेंशन किया हुआ है, ठीक है।
तो आप इसको यहाँ क्रॉस कर लेंगे। फिर उसके बाद देख रहे हैं मेंशन क्या हुआ कि will you be interest if multiple business opportunities if given. अगर आपको टाटा कंपनी की तरफ से और भी मल्टीपल कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटी आपको दिया जाए तो आप करेंगे। अगर करना चाहते हैं तो यस पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं करना चाहते हैं तो आप नो पे क्लिक करेंगे। तो यस डेफिनेटली मैं करना चाहूँगा तो यहाँ पे यस पे क्लिक करूँगा। उसके बाद पूछा गया कि नंबर ऑफ पार्टनर, आपके साथ में कोई नंबर ऑफ पार्टनर तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो जीरो ही रहने देंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो फिल कर देना। पहला जो देख रहे हैं आप यहाँ फर्स्ट नेम, फिर आपको लास्ट नेम करना है, फिर आपको यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे सिटीजन ऑफ पूछा जा रहा था, अगर आप इंडियन सिटीजन है तो आप यहाँ पे इंडियन सिटीजन आप यहाँ क्लिक कर देंगे। फिर आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन कर देंगे, यहाँ मैरिटल स्टेटस अपना चूज़ कर लेंगे। फिर उसके बाद देख रहे हैं यहाँ मेंशन क्या है, सेलेक्ट पर्सनल आईडी टाइप, अपना जो भी आईडी में आप क्या देना चाहते हैं, आधार देना चाहते हैं, पेन देना चाहते हैं, आप जो भी देना चाहते हैं यहाँ चूज़ कर लेंगे। आप जो भी आईडी यहाँ चूज़ करेंगे उसका जो है नंबर आपको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। देन आपको यहाँ मोबाइल नंबर अपना मेंशन करना पड़ेगा, अगर लैंडलाइन नंबर है तो आप लैंडलाइन नंबर यहाँ मेंशन कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस मेंशन करना पड़ेगा और आपको यहाँ रेसिडेंस एड्रेस, देन जाके आपको यहाँ अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना होगा, जो भी स्टेट से होंगे आप, यहाँ पर आपको सिटी सेलेक्ट करना पड़ेगा, जो भी सिटी से आप बिलोंग करते हैं। देन आपको अपने एरिया का यहाँ पिन कोड मेंशन करना पड़ेगा। फिर आप देख रहे हैं प्रोफाइल पिक, आपको यहाँ पे अपना जो प्रोफाइल पिक है वो आपको चूज़ कर लेना, मतलब आपको पासपोर्ट साइज का फोटो आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। फिर उसके बाद पूछा जा रहा है कि any current associates with branded non branded retail business, अगर आप करेंटली कोई भी अगर ब्रांडेड या नॉन ब्रांडेड रिटेल बिजनेस में अगर आप इंगेज हैं तो आप उसका यहाँ पे इंफॉर्मेशन मेंशन करेंगे। फिर उसका पूछा गया है कि in which geographical area do you currently operate your business, मतलब कि अगर आप कोई रिटेल बिजनेस में अगर अभी हैं इंगेज तो आपको आपके बिजनेस का लोकेशन क्या है वो यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। फिर उसके बाद यहाँ पूछा गया है कि were you ever prosecuted or involve in any legal dispute, if yes please give detail. Friends मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे मेंशन किया हुआ कि अगर आपके ऊपर कोई भी लीगल अगर डिस्प्यूट चल रहा है या कोई भी केस मुकदमा चल रहा है तो आपको यहाँ पे मेंशन करेंगे यस और उसका डिटेल मेंशन करना पड़ेगा। देन उसके बाद देख रहे हैं कि आपको यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे जो भी आपका क्वालिफिकेशन है वो मेंशन कर देंगे। जैसे मैंने आपको बताया था कि आपको जो मिनिमम है वो क्वालिफिकेशन डिग्री का आपको चाहिए। अगर आपके पास में क्वालिफिकेशन डिग्री है तो उसका यहाँ पर मेंशन कर दीजिए, ईयर ऑफ पासिंग मेंशन कर दीजिए। देन आपको अपने कॉलेज का नाम और एड्रेस यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। देन आप देख रहे हैं कि यहाँ मेंशन किया हुआ कि करियर एंड बिजनेस इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे आपको अपना खुद का जो इन्फॉर्मेशन है वो फिल करना पड़ेगा। अगर आप किसी बिजनेस में पहले से इन्वॉल्व हैं तो उस बिजनेस का जो है पूरा डिटेल यहाँ मेंशन करना पड़ेगा, नेचर ऑफ बिजनेस मेंशन करना पड़ेगा, टर्न ओवर मेंशन करना पड़ेगा, आपका कौन सा पोजीशन है उस बिजनेस में वो मेंशन करना पड़ेगा। फिर नंबर ऑफ ईयर्स कितने कितने साल से आप काम करें वो मेंशन करना पड़ेगा यहाँ पे। फिर उसके बाद देख रहे मेंशन करना duty and responsibility, number of employee, supervise and client base. आपको सारी चीज़ यहाँ मेंशन करने की आपका ड्यूटीज़ क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, आपके पास नंबर ऑफ एम्प्लॉय कितने काम करते हैं, सुपरवाइज कैसे करते हैं, फिर आपका क्लाइंट बेस क्या है, ये सारी चीज़ जो है आपको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। फिर यहाँ पर देख रहे हैं आपका फैमिली डिटेल यहाँ पूछा गया है। यहाँ पूछा गया कि स्पाउस और any family member actively involve in this business, अगर है तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद देख रहे हैं आपको यहाँ पे कोई भी एक रेफरेंस मेंशन करना पड़ेगा, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं है आप इसको फिल नहीं करेंगे। तो चलिए मैं इस फॉर्म को पहले फिल कर देता हूँ। आप देख रहे हैं मैंने इस फॉर्म को फिल कर दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आप देख रहे हैं यहाँ पर नेक्स्ट आपको क्लिक करना है, चलिए क्लिक करते हैं।
आप जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा, आप देख रहे हैं ये आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है आपका फिल हो चुका है। अब आपको जो है बिजनेस इन्फॉर्मेशन आपको फिल करना है। तो आपका जो भी बिजनेस होगा आपको अपना बिजनेस का यहाँ नेम फिल करना है, फिर उसका जीएसटी नंबर, फिर आपको कितने नंबर ऑफ डायरेक्टर है या पार्टनर है वो मेंशन करना है। फिर आप देख रहे हैं फर्म बिजनेस एड्रेस, आपका जो भी रजिस्टर्ड एड्रेस होगा आपके बिजनेस का वो मेंशन करना है। फिर आपको यहाँ पे सिटी मेंशन करना है और आपके बिजनेस का यहाँ पे स्टेट मेंशन करना है। फिर यहाँ देख रहे हैं मेंशन क्या हुआ कि did your firm get involve in any legal dispute. अगर आपके फर्म पे कोई भी केस मुकदमा चल रहा होगा तो आप यस करेंगे और उसका जो है डिटेल यहाँ मेंशन करेंगे। अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे और डायरेक्टली नोट एप्लीकेबल कर देंगे। फिर देख रहे हैं यहाँ आपके पार्टनर का डिटेल पूछा गया है। अगर आपका जो है पार्टनर है तो पार्टनर का नेम मेंशन करेंगे, अगर डायरेक्टर है तो दोनों डायरेक्टर का यहाँ पर नेम मेंशन करेंगे। फिर उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पर डिटेल ऑफ बिजनेस इन्वॉल्व, मतलब आपकी जो कंपनी है किस बिजनेस में इन्वॉल्व है वो मेंशन करना है। फिर उसके बाद देख रहे हैं यहाँ मेंशन किया है कि कॉन्टैक्ट डिटेल एंड एड्रेस, आपके कंपनी का कॉन्टैक्ट डिटेल्स और एड्रेस यहाँ मेंशन करना है। फिर उसके बाद देख रहे हैं propose location for new store, आप जहाँ पे भी तनिष्क का फ्रेंचाइज लेकर Outlet open करना चाहते हैं तो वहाँ पे कौन पर्सन जो है उस स्टोर को हैंडल करेगा उसका यहाँ पे नाम मेंशन करना है और उसका कॉन्टैक्ट डिटेल। Then उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है स्टेटस ऑफ द प्रॉपर्टी, मतलब कि प्रॉपर्टी का क्या स्टेटस है वो मेंशन करना है कि आपका खुद का है, रेंटेड है या लीज पे है कि अभी तक फाइनलाइज नहीं हुआ है। ये जो भी है डिटेल आप यहाँ मेंशन, अगर आपका खुद का है तो आप यहाँ पर अपना खुद का चूज़ कर लेंगे। फिर उसके बाद देख रहे हैं मेंशन क्या होगा distance from existing Titan store, आपके स्टोर से कोई भी एग्जिस्टिंग अगर टाइटन का कोई स्टोर है तो, तो उसका जो है आपको यहाँ पे डिस्टेंस मेंशन करना पड़ेगा। फिर सिटी मेंशन करना पड़ेगा। फिर उसके बाद लोकेशन टाइप मेंशन करना पड़ेगा कि हाईली स्टेट है या मॉल है, तो जो भी है आप यहाँ मेंशन कर देंगे। फिर आप कारपेट एरिया कितना स्क्वायर फीट है वो मेंशन कर देंगे। फिर उसके बाद यहाँ पूछा गया है कि रेंट लीज एग्रीमेंट पीरियड, अगर आपका जो प्रॉपर्टी है, आपका जो भी Outlet है, अगर रेंट पे है या लीज पे है तो कितने साल के लिए वो लीज पे है वो मेंशन करना है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद प्रॉपर्टी का एड्रेस मेंशन कर देंगे। फिर आपको यहाँ पे फिनेंशियल स्टेटमेंट आपको मेंशन करने के लिए आएगा। आप देख रहे हैं कि आपके करंट बिजनेस का टर्नओवर कितना है वो मेंशन करेंगे। फिर आपका ईयरली इनकम जो है आपका सभी सोर्सेज से कितना होता है वो मेंशन करना है। फिर उसके बाद देख रहे हैं यहाँ मेंशन क्या हुआ कि इंडिविजुअल लिक्विड असेट, मतलब आपके पास में लिक्विड, जैसे मैंने आपको बताया था कि आपके पास में जो लिक्विड मनी है वो डेढ़ करोड़ से लेकर पाँच करोड़ के बीच में होना चाहिए। तो वो उसी का जो है आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मेंशन करना पड़ेगा कि आपके पास में जो लिक्विड एसेट है, कैश, स्टॉक्स और भी बहुत सारे बॉन्ड है, चाहे गोल्ड है, तो उस फॉर्म में कितना है आपके पास वो लिखना पड़ेगा। और यहाँ फिक्स असेट है, आपको फिक्स असेट में आपको होम मतलब आपका खुद का घर है वो मेंशन करना है, कितनी गाड़ी है, ये सारी चीज़ का आपको यहाँ इन्फॉर्मेशन मेंशन करना है। तो ये दोनों को मिला के कितना आपका असेट होता है वो आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। Then उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पे इंडिविजुअल लाइबिलिटी, आपको लाइबिलिटी अगर आपके पे कोई कर्ज या कुछ भी है तो आप वही चीज़ यहाँ मेंशन कर देंगे। फिर उसके बाद आपका इंडिविजुअल जो है नेटवर्थ कितना होगा वो आपको यहाँ मेंशन करना है।
फिर उसका देख रहे हैं मेंशन क्या होगा, is there any other financing not included, if yes explain. अगर आपका खुद का कोई फिनेंशिंग होगा तो आप यहाँ मेंशन करेंगे, अगर नहीं है तो कोई not applicable करेंगे यहाँ पे। फिर उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पे मेंशन क्या होगा, personal firm bank branch address, आपका जो भी फर्म का जो भी बैंक ब्रांच एड्रेस होगा वो आपको मेंशन करना पड़ेगा। देन उसको देख रहे हैं मेंशन क्या होगा कि how much capital will you be able to invest in the propose business. मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, अगर आप तनिष्क का फ्रेंचाइज लेके उसका Outlet open करने जा रहे हैं तो आप उस प्रपोज बिजनेस में आप कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं कैपिटल, वो आपको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। फिर उसके बाद देख रहे हैं मेंशन क्या होगा, will you be interested to invest more in Titan if multiple opportunity are given, तो आप यहाँ पे करेंगे यस, देन उसके बाद आप आगे प्रोसीड करेंगे। फिर उसके बाद पूछा गया कि are you willing to declare collateral security, तो यहाँ पे यस कर लेंगे। फिर, फिर उसके बाद पूछा गया कि would this business be your sole income source, अगर आपका ये जो बिजनेस है अगर आपका मेन सोर्स ऑफ इनकम है तो आप यस यहाँ मेंशन करेंगे, अगर नहीं है तो नो मेंशन करेंगे। देन उसके बाद पूछा गया कि have you ever been involve in any business which has close down, please provide detail. अगर आप कोई ऐसे बिजनेस से इन्वॉल्व करते हैं कि जो आपका बिजनेस स्टार्ट किया था और वो बंद हो जाएगा तो आपको उसका डिटेल यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। फिर उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पे अदर इन्फॉर्मेशन मेंशन करना है कि describe why you believe that you can be a successful franchise, मतलब यहाँ पे ये आपको ऐसा कोई वर्ड यहाँ मेंशन करना पड़ेगा, तो आप अपने हिसाब से अपने बारे में यहाँ पे डिस्क्रिप्शन कर देंगे। देन उसके बाद क्या करना है, आपको आई हेयर बाय पे आपको क्लिक कर लेना है। देन उसके बाद क्या करेंगे, सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं इस फॉर्म को पूरा फिल कर लेता हूँ, उसके बाद मैं सबमिट बटन पे क्लिक करूँगा। आप देख रहे हैं मैंने इस फॉर्म को फिल कर दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट बटन पे क्लिक करना है। चलिए सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं जब सबमिट पे क्लिक करेंगे तब आपके पास में इस प्रकार से यहाँ मैसेज आपका डिस्प्ले होगा कि thank you for submitting the franchise application form and franchise team will be contact you soon. Friends मैं आपको बता दूं कि तनिष्क के फ्रेंचाइज का जो टीम है वो आपको एक वीक के अंदर आपको कांटेक्ट करेंगे, आपके बारे में इन्फॉर्मेशन पूरा पूछेंगे। देन जाके जो भी रीजनल मैनेजर होंगे तनिष्क के आपके एरिया के, वो आपसे जो है ओवर द फोन कॉन्टैक्ट करेंगे और आपसे जो है फेस टू फेस मीट भी करेंगे। तो उसके बाद जो है आपके एप्लीकेशन का जो है प्रोसेस वो आगे की ओर बढ़ेगा। तो फ्रेंड्स आप इस प्रकार से ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं अगर आपको तनिष्क का फ्रेंचाइज लेके उसका Outlet open करना है तो। फ्रेंड्स अगर आपको तनिष्क का फ्रेंचाइज लेने में अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता हो तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको वहां पे स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा कि आप तनिष्क का फ्रेंचाइज लेके उसका Outlet कैसे open कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में, और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक एंड शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद, जय हिंद।